स्वागत है सभी क्यूरियस माइंड्स का। आज मैं एक ख़ास प्लांट को दिखाने वाला हूँ और आज इस प्लांट को ही डिस्कस करेंगे, बातें करेंगे इस प्लांट के बारे में। पहले तो समझ लीजिए कि एक ऑर्नामेंटल श्रब के तौर पर देखा जाता है इसको, और इसका साइंटिफिक क्लासिफिकेशन अगर हम करें तो ये साइंटिफिक इसका जो नाम है वो है Jatropha gossypiifolia और Family Euphorbiaceae Family को ये बिलोंग करता है। कॉमनली हम इनको कई नामों से जानते हैं, जैसे कि cotton, cotton leaf physicnut, bellyache bush बोलते हैं और black physicnut बोलते हैं। हमारी जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं इंडिया की, उसमें भी इसको कई नामों से जानते हैं, जैसे कि मराठी में Mogali erand बोलते हैं, बंगाली में Varenda बोलते हैं, गुजराती में नेपाळो बोलते हैं। तो ऐसे कई नाम हैं। सारे नाम रीजनल लैंग्वेजेस में मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। एक नाम जो गलत लिया जाता है, इसीलिए हम कॉमन नेम को प्रेफर नहीं करते हैं बॉटनी में, क्योंकि कॉमन नेम बहुत सारे प्लांट के लिए कॉमन हो सकते हैं। जैसे कि इसको रतनजोत बोला जाता है, लेकिन जो ओरिजिनल रतनजोत का पौधा है वो Alkanna tinctoria को माना जाता है, जो कि एक डिफरेंट Family Boraginaceae Family को बिलोंग करता है, जिसका इस्तेमाल डाई, जो लाल डाई मेडिसिन और फूड में किया जाता है। जट्रोफा जो है ये पॉइजनस प्लांट होता है। जितने भी जट्रोफा की पौधे होते हैं इस जीनस के, वो पॉइजनस होते हैं, इसकी सीड में पॉइजन होता है। तो बच्चों को ख़ास तौर पर हमें दूर रखना चाहिए इनसे, क्योंकि वो खेल खेल में ही इसको, इसके जो फल है आकर्षक है, तो इसके साथ खेल सकते हैं और मुंह में भी इसको डाल सकते हैं। इसको जमाल गोटा भी बोलते हैं। जीनस जट्रोफा जो है ये बिलोंग करता है Euphorbiaceae Family और सब Family एकेलीफोइडी है, और इसमें 175 स्पीसीज आती है जो दुनिया भर में फैली हुई है। ये जो हमारा पौधा है आज का, ये नेटिव है मैक्सिको, सब ट्रॉपिकल अमेरिका का, लेकिन आज ये नेचुरलाइज हो चुका है ऐसी ट्रॉपिकल रीजन में, जैसे हमारा भारत देश है, यहाँ पर भी अब ये नेचुरली ग्रो करता है। और कॉमनली इसको रेड फिजिक नट बोलते हैं और गलत तौर पर रतनजोत या जंगली और जंगली एरंड भी बोलते हैं हिंदी में। इसके अगर हम फूल को देखें तो लाल फूल, एक्सिलरी रेशमी, जो कि एक सेंटीमीटर की होती है। कॉमनली ये जो बेली एक का बुश है, बेली एक बुश का पौधा है, ये कैरिबियन आइलैंड्स में भी पाया जाता है और थ्रू आउट ट्रॉपिक अब ये फैल चुका है। इसकी हाइट की बात करें तो आठ से तेरह फुट तक ये लंबा हो सकता है। एक श्रब के तौर पर हम देखते हैं इसको। इसमें तीन लोब्ड लीव्स जो कि पर्पल होती है, स्टिकी होती है जब ये यंग होती है, और वो ब्राइट ग्रीन कलर की हो जाती है जैसे जैसे वो पुरानी होती है। ये एक फ्लावरिंग प्लांट का स्पर्ज फैमिली का मेंबर है, जिसको Euphorbiaceae फैमिली भी बोलते हैं। कई बार आप देखोगे इसको ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पर रोड साइड पर या वेस्ट लैंड पर लगाते हैं लोग। खास बात है कि इसके पूरे बॉडी में, प्लांट के पूरे बॉडी में आपको ग्लैंडुलर हेयर्स दिखेंगे, बाल दिखेंगे छोटे-छोटे, जो कि लीव्स की मार्जिन में भी है, स्टेम पर भी है। और दूसरे जट्रोफा जिसको हम कॉमनली जो सिमिलर स्पीसीज है दिखने वाली, जट्रोफा कुरकास से हम इसको इसी तरीके से डिस्टिंग्विश कर पाते हैं। ये जो जट्रोफा जीनस का प्लांट है, ये इसका जो नाम है ग्रीक शब्द से लिया है, जिसमें इसका अर्थ होता है फिजिशियन, इयात्रोस का, और ट्रोफे का अर्थ होता है न्यूट्रिशन, इसीलिए इसको फिजिक नट भी बोलते हैं, जो कि एक कॉमन नाम है इसका। इसके जो हम अगर हम यंगर स्टेम्स को देखेंगे, जो नए स्टेम है, उस पर हमको जो कि पर्पलिश और बहुत ज़्यादा बाल होते हैं उस पर, नॉन वुडी होता है, और जो ओल्डर स्टेम्स होते हैं वो थोड़े सॉफ्टली वुडी हम लोग बोल सकते हैं। इसके लीव्स ऑल्टरनेट है, पामेटली 3 से 5 लोब्ड होते हैं, डार्क पर्पल जब ये यंग होते हैं, और फिर ऑलिव ग्रीन कलर एज के साथ हो जाता है। फूल देखें तो 5 पेटल्ड और टर्मिनल क्लस्टर होता है, एक गहरा लाल रंग जो कि और बीच में हमको पीला सेंटर दिखाई देता है। इसके जो छोटे लाल फूल है और जो येलो सेंटर है वो क्लस्टर में अपीयर करते हैं, और चेरी साइज के इनके सी पॉड जो है, जो कि इनका फ्रूट है, वो टॉक्सिक होता है। प्लांट्स जो है इन ये स्पीसीज़ के, उसमें सेपरेट मेल और फीमेल फ्लावर्स होते हैं, और इसको यूनिसेक्सुअल फ्लावर बोलते हैं। और सियाथियम इन्फ्लोरेसेंस और एक इनवेसिव स्पीसीज़ है जो कि आज ट्रॉपिक में तेज़ी से फैल रही है। इसको पॉइजनस मानते हैं, लेकिन इस प्लांट में कई सारे मेडिसिनल वैल्यूज़ भी होती है। तो एक कज़िन है कैस्टर प्लांट का, आपने देखा होगा, जो रिसिनस कम्युनिस है, जो कि सेम फैमिली कैस्टर फैमिली को बिलोंग करता है। जित ज़्यादातर जो स्पीसीज़ होती है इसमें वो अमेरिका की नेटिव है, और जितने भी मेंबर्स हैं इस Euphorbiaceae फैमिली में, जैसे कि जट्रोफा, उसमें एक कंपाउंड पाया जाता है जो कि हाईली टॉक्सिक होता है। जट्रोफा स्पीसीज़ जो है ट्रेडिशनली इनको यूज़ किया जाता है बास्केट मेकिंग में, टैनिंग करने में, डाई प्रोडक्शन में। इनके जो लीव्स और स्टेम है Jatropha gossypiifolia के, इसका इस्तेमाल पोटेंशियल सोर्स है ये नेचुरल डाई का, जिससे हम कॉटन यार्न को डाई कर सकते हैं। मेडिसिनल वैल्यूज़ है, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन में उपयोगी है, फिर इसमें anti hyper sensitive, anti inflammatory, ऐसी सारी प्रॉपर्टीज़ होती है। दूसरे यूजेस की बात करें तो बायोडीजल प्रोडक्शन में इस जीनस के कुछ पौधों का इस्तेमाल होता है, पेस्टिसाइड के तौर पर, इंसेक्टिसाइड के तौर पर, ऑर्नामेंटल वैल्यू है इसकी। Ayurveda में जो है इसके तेल को, इसके जो सीड के तेल निकलता है उसको, उसको एक्जिमा और स्किन इचेस में यूज़ किया जाता है उसके ट्रीटमेंट में। एक मेडिसिनल प्लांट है जिसको यूज़ किया जाता है गम पेन को भी कम करने में, और ये सारे ट्रेडिशनल यूजेस है, इस पर और रिसर्च की आवश्यकता है, फिर ही हम इसको यूज़ कर सकते हैं। जट्रोफा जो है वाइडली यूज़ किया जाता है इस बेली एक बुश को अफ्रीका और अमेरिका में, और इसके जो पत्ते हैं इसको माउथ वॉश के तौर पर भी यूज़ करते हैं। तो ये सारी यूजेस बताए गए हैं, लेकिन इस पर और ज़्यादा प्रमाण की आवश्यकता है। इसके स्टेम का जो सैप निकलता है उसको ब्लीडिंग में रोकने में, ब्लीडिंग को रोकने में, कट्स को ठीक करने में, इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़, लेप्रोसी को फाइट करने की क्षमता, और इसको जो इसका जो डेकोटेशन बनता है इसके बार्क का, इसके जो लीव्स का, वो स्टमक एक में यूज़ किया जाता है।
एक स्टडी जो
प्रमाण देती है उसमें ये बताया गया कि इसमें सिग्निफिकेंट एनल गैस्ट्रिक, न्यूरो फार्माकोलॉजिकल और एंटी डायरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, जो कि जिसको अगर हम और ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करें, उसके कंपाउंड को आइसोलेट करें, तो और ज़्यादा हम इस प्लांट को समझ पाएंगे और इसके यूजेस को समझ पाएंगे। जो एक मेन यूज़ जो है इस जीनस का, वो एक एनर्जी एज अ बायोडीजल देखा जाता है। 2000 की साल में एक स्पीसीज जो जट्रोफा कुरकास है, उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लोगों का जागा था क्योंकि उसको बायोडीजल प्रोडक्शन में यूज़ किया जा सकता है। उसके सीड में सत्ताईस से चालीस परसेंट तक तेल निकलता है, जिस जो कि एक हाई क्वालिटी बायोडीजल फ्यूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तो जो जट्रोफा कुरकास नाम की स्पीसीज़ है जो इसकी तरह दिखाई देती है, वो कमर्शियली ज़्यादा कल्टीवेट की जाती है क्योंकि उसका बायोडीजल प्लांट के तौर पर उसका पोटेंशियल है। तो यही था आज का वीडियो। ऐसे डिग्रेडेड लैंडस्केप में आप इसको ज़्यादा देखोगे, बहुत ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है ये।